हेलो दोस्तों राधिरादी सभी कूप कैसी हैं आप सब आई हूप आप सभी ठीक होंगे सस्थ होंगे मस्थ होंगे और यह मौनिका वैनेश्डे का दिन बुद्वार का दिन है तारीक मुझे अच्छ से याद नहीं है और सबसे पहले मेरी जो भी यूटूब नई फैमली मु प्लीज आप लोग ऐसे ही वीडियो को अपना प्यार दें मैं भी जब भी अभी इस टैम पे थोड़ी सी व्यस्ताता चल रही है कि होली का टाइम है और घर पे थोड़ा से काम जाता रहते हैं तो शायद मैं किसी का वीडियो ना देख पा हूँ लेकिन मुझे जब भी समय म दो अशार करते हुं कि आप सभी अपनी सासोत आपनों का भी ख्यार रहे होंगे कि अपने आफोा जब से रहेंगे खुश रहेंगे तो आपको आपको हैंग और आप उंको स्वस्त रख पायेंगी तो अभी बच्चों का टिफिन तो मैंने मिदाने के लिए रग दिया है बन रहा है अभी मैं पास्ता बना रही हूं और यह एक बिल्ट का वीडियो जिसमें थोड़ी से चावल बच्चे हुए थी रात के तो उनमें मैंने नमक डाल के मतलब उसको फैला दिया था वैसे तो र और यहाँ पर न मां कर रही है अपने पेड़ पॉधों में चछड़का बहु देखिये वो आप देख सकते हैं नीया शेल है एक प्र में द fel लग गया है हैं तो इसी लिए मिर्शे में पानी कछिड़ की तो इसीलिए हमें पानी मिर्च शाल रहे हैं मिर्च कहते होती है और अर्वी के पत्ते है मतलब जो भी में लगाया है सा lights का रहे हैं तो चॉलाई 받고 सब लगा रहे हैं और इधर देखिए इधर मैं धनिया भूनने की त्यारी कर रही हूं यह खड़ी धनिया है जो वह हरी धनिया बन के त्यार होगी मतलब अभी तो फूल लगे हैं लेकिन जब वह सूख जाएगी मतलब बैसाक के टैम पर बैसाक बोले तो अप्रेल का टाइम जब मतलब थोड़ आपको आगे वीडियो में पता चलेगा तो बने रहेगा हमारी वीडियो के साथ कि अधर देखिए हमाने मतलब फूरा दरवाजा एक्दम गीला कर दिया है पानी से और पानी सूख भी गया है क्यूंकि काफी ज़्यादा गर्मी भी हो रही है तो हमां मेरे को मोड़ रही है तो वह भाईया लेके वापिस चले गए थी और यह वाली एक रह गई थी तो यह मेरे को आज मतलब आ गई तो उन्होंने कहा कि आपके मैम आप ले लीजिए तो अभी लिया तो यह ठीक ठाक पड़ गी थी आप दो बताएं कैसी है टीशिट कलर कैसा है तो ज़्यादा नही थी 281 रुपय में मुझे ठीक पड़ गई थी क्योंकि वह अपने लिए खुद कपड़े नहीं लेते हैं तो मुझे ही करना पड़ता है वह सब करेंगे लेकिन अपने ली नहीं करेंगे और हमने धनिया की चटनी पीस ली है क्योंकि खाने का जो आजकल स्वाद है ना यह मा खाने का विल्कुल कुछ भी अच्छा नहीं लगता है तो इसलिए चटनी रहे तो साथ में ज्यादा अच्छा है कैसे हैं आप सब आई होप आप सभी ठीक होंगे सवस्त होंगे तो अभी फिलाल मॉर्निक का जो बच्चों को भेजने वाला काम था स्कूल वो सब हो गया है और सुवेरे के बज़रे हैं ग्यारा और ग्यारा बज़रेया और धूप देख सकते हैं पहले तो ऐसा रहता था ना कि ठंडी का टाइम है तो ठंडी में दिन जल्दी बीच जा रहा था और अभी दिन थोड़ा बड़ा सा हो गया है लेकिन फिर भी धूप इतनी जादा हो देखे लिए तो अब फिलाल सब्सक्राइब नहीं बनाई थी अलुट पंट चावल बनाया और रोटी बनाई और धनिया लसन की चट्नी पीसी जो की आपने देखी है और खाना पही नहीं घाए मैं सूचा पहले आप से थोड़ सी बात कर ली जाए तो उसके बाद मैं फिल तक 11 बजी रहे हैं तो सबने खाना खा लिया है बटन पढ़े रहे हैं तो बुलदवार को बच्चों की वाइडरेस लगती है तो मैंने कल शांग बच्चों से उत्रुआ के रखवा लिये थी बातरों में कि रख़़ो जो मैं कपड़े धोंगी तो मैं दो दूंगी सुबर कुछ खा पीलें थोड़ा सा अराम करेंगे फिर उसके बद लगेंगे हैं अपने काम सुबरे का जो मैंने पास्ता बनाया था बच्चों के लिए वही अभी फिलार में लेके बैठी हूं क्यूंकि मैंने सुबरे खाली मौर्निंग में चाय और एक प्राठा ले लिया था औ अब नहीं खाऊंगे जब फोड़ा बहुत खा लेते हैं और आजकल सबके साथ ऐसा हो रहा होगा कि किसी का खाना खाने का मन नहीं गर रहा है कि अच्छे से अच्छा खाना बनाएंगे लेकिन वह भी पानी जैसा लगेगा बिल्कुल भी कोई स्वाद नहीं रगता तो मैंने खाना पीना खा लिया था तो अधाय तीन बज रहे हैं बच्चे आ गए थे स्कूल से तो मैं वाइट कप्ड़ों के लिए बच्चों के बैटी होई थी क्यूंकि कल के जो बच्चों के सौक्स वगेरा थे वो भी मैंने भीगाये थे तो मैंने सुचा मॉर्णिंग में दोलूं फिर मेरा मन ने किया कि नहीं रहने दो अभी वैनेज डे है बुद्वार है तो बच्चे वाइट कपड़ा मतलब रोज बहुत जादा गंदा होता है तो एक ही दिन बार अगर पहन ले तो वह गंदा हो जाता था मैंने इसले कपड़े रख दीते मौर्णी में नही कि जब आएंगे तो दूनों कपड़े साफ में धोलिए जाएंगे तो इधर मैं बच्चों के वाइट कपड़े भी मतलब साबुन नहीं था तो मैं सर्फ में ही अच्छी तरीके से उसको भीगा ले रही हूं ताकि साफ करने में दिक्कत ना हो जल्दी साफ हो जाएं क्यू तो इधर फटा फट से मैंने सारे कपड़े धो लिए हैं अधोने की बद में ब्रश लेकि वाश्रूम शाफ कर रहे थी क्यूंकि ना अगर मतलब कपड़े में लगा लिए बच्चों के वाइट कपड़े तो उसमें नील लगाती है और वाशिंग में थोड़े साफ कर दू इसलिए मैंने एक कपड़ा रखा हुआ है तो उदर वाइट कपड़े मतलब वाशिंग में साफ कर दिया है और इधर मैंने यह फैला रखे पनी यह मौर्णिंग में ही दोके डाली थी चिप्स बनाने के लिए तो यह मैंने ढूंडी और इसको दोके फैला दिया है ताकि कल तो फोड़ा दूप दिखाने के दूप में दिखा के जब फोड़ा नरम हो जाएगा तभी बनाया जाएगा तो जो चावल थे चावल थोड़े और मैंने डाले थे तो वही चावल मैंने तो भी ढख दूं इसी टैम और मिर चले के नीचे चलते हैं तो अब रखने का कोई फैदा है नहीं थोड़ी बहुत रहेगा तो अगर भर पाएंगे तो भर देंगे अभी नहीं तो फिर बाद में भरा जाएगा तो अभी थोड़ दिर पाज देखा तो आमा भरने के लिए लेके बैट गई थी तो मैंसो चला यह आपको भी दिखा दे तो इसमेंस जो आमा यह बीन रही है यह तोड़ा टाइट वाला अलग रखेंगी जो नरम है वह अलग रखा हुआ है नरम वाला ही भरा जाएगा तो इसमें मसाले में मिला रखा है मंग्रैल सौफ अजवाइन जीरा हिंग और मेथी सरसो धनिया और खटाई है था मतलब खटाई अब की बार नह अगर आपको अगर इसमें मसाला के लिए जानना हो तो प्लीज मुझे ज़रू बताएगा तो मैं बता दूंगे कि इसमें क्या के मसाला लगा है किस तरीके से को में मसाला तयार किया है और यह मिर्थ का चार तकरीबन बारिश की टैम पे जब कुछ खाना उतना फिका फिका अगर तो आप देखते हैं यहां पर दिया तो आट शाम को रिया रिदी निकल गई है ब्लॉगिंग करने के लिए तो आप लोग जरूर यह भी बताएगे कमेंट में कि इन दोनों की ब्लॉगिंग आप सभी कैसे लगी लिगे कि इतना सुंदर नजारा लग रहा है देखनी आप फिंगम हो गई है हमारे घर के बाहर का व्यूंग है तो यह दुनों जा रही है खेत में चोरी चूपे से मेरा मोबाईल उठाके लिए जारी है मटर खाने के लिए क्योंकि दादी अभी चिला रही है डाट रही थी इन सब वीगों कि अभी छोटे-छोटे मटर है पोक उसने अच्छी तरीके से की लेकिन अभी ज्यादा में मुबाइल इसले नहीं रहे थी क्योंकि एक्जाम की टाइम भी आ रहा है बच्चों का तो उससे फोकस करना ज्यादा जरूरी है लेकिन अभी जब चूरी से छुपके बता बीना बताये लेके गई तो वह नहीं कुछ हो तो देखिए हमारे खेतों का नजारा है और बगल में गेमों के खेत हैं जिसमें बाल आ गया है और यह सर्सो और मतलब मतर दोने एक साथ हमारे बोया गया है और आप लोग इन बच्चों के लिए बताएगा जरूर कि हाँ आज का वीडियो आप सब कैसा लगा और रिया की कैसी लगी कि ठीक कर रहे की नहीं कर दिये पढ़ाई में तो फिला लिए ठीक ठाक है अच्छी है पढ़ाई में हरे चीज अगर जब जी इसको कोई चीज रहता है ना कि हाँ इस चीज में मुझे फोकस करना है तो यह उसी पर ध्यान देती है हरे चीकी त्यारी के लिए ट cascin, को त्युक्त को शुक्त है अब अगर आप यह व्लॉल्ग अगर अब अगर अच्छ लगा तो प्लीस लाक कर ये और क्या करिई दब में तये तो इधर देखिए अभी भी हम दोनों लोग मर्चा भरी रहे थे और यह लोग आ गए थे तब मुझे पता चला था कि हाँ यह दोनों व्लॉगिंग करने गई थी तो आप सभी को आज का वीडियो कैसा लगा हुए देखिए मर्चा हमारा भर के त्यार हो गया इतना मर्चा भ करेंगे अगर वीडियो जड़ा सभी पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरू करें अगर चैनल पर हमारे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो व्लोग में बाइबाइब